नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी Armhole के बारे में। जैसे आप लोगों को Armhole में जो दिक्कत आ रही है वो आज मैं आपको बताऊंगी कि किस तरीके से हमें Armhole की कटिंग करनी है। यहाँ पे देखिए, जब हम चेस्ट का नाप लेते हैं उसी के हिसाब से हमें Armhole लेने हैं। हमें Armhole ज़्यादा नहीं लेने हैं, जितनी हमारी चेस्ट है उतने ही Armhole लेने हैं। ज़्यादा मैं आपको घुमा फिरा के नहीं बताऊंगी कि आप इतना लीजिए इतना लीजिए, मैं आपको बस दो तरीके से बताऊंगी, उससे ही आपकी बत्तीस या चौंतीस या छत्तीस चेस्ट है तो कितने लेने हैं। अगर आपकी चेस्ट चालीस है, अड़तीस है या बयालीस है तो कितने लेने हैं। तो देखिए यहाँ पे देखिए सबसे पहले हम अस्तर की कटिंग करेंगे, उसके बाद जो हमारा ये कपड़ा है उसकी कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले कपड़े को हम डबल करके रखेंगे, इस तरीके से हमने डबल कर लिया। अब देखिए सबसे पहले जैसे हम आगे और पीछे के पल्ला निकाल रहे हैं तो फिर हम यहाँ पे चेस्ट का निशान लगाएंगे। अगर हम यहाँ पे एक पल्ला निकाल रहे हैं या पीछे का या आगे का, तो उसके लिए हमें क्या करना है, सबसे पहले तो हम लेंगे लंबाई। जैसे हम यहाँ पे पंद्रह इंच की लंबाई रखेंगे ब्लाउज की, तो हम यहाँ पे लेंगे सोलह इंच। यहाँ पे हमने सोलह इंच की ये लंबाई ले ली इस तरीके से। अब देखिए जैसे हम डीप गला बना रहे हैं, डीप गला बनाएंगे तो यहाँ पे लेंगे हम शोल्डर साढ़े पाँच इंच की, चाहे हमारी कितनी भी चेस्ट है, चालीस है, अड़तीस है या फिर छत्तीस है, तो यहाँ पे हम साढ़े पाँच इंच के शोल्डर लेंगे। अगर हमारी चेस्ट बत्तीस है, चौंतीस है या तीस है तो हम यहाँ पे लेंगे शोल्डर पाँच इंच। देखिए जैसे हमने यहाँ पे साढ़े पाँच इंच लिए, फिर हम यहाँ पे पाँच इंच की लेंगे। उसके बाद देखिए Armhole की बात करें, अगर हमारी चेस्ट है बत्तीस, तीस या चौंतीस तो हम यहाँ पे Armhole लेंगे साढ़े पाँच इंच। अगर हमारी चेस्ट है चालीस, अड़तीस, छत्तीस तो हम यहाँ पे लेंगे छः इंच के Armhole, ज़्यादा नहीं लेने हमें Armhole. छः इंच के Armhole लिए हमने, फिर यहाँ पे हमने बना लिया चौकुटा निशान। उसके बाद जितनी भी हमारी चेस्ट है, जैसे हमने छः इंच के Armhole लिए हैं तो हम यहाँ पे चालीस इंच का बना रहे हैं, मान के चलिए छः इंच के Armhole लिए ना तो चालीस इंच का, तो हमने यहाँ पे दस इंच पे ये लगा लिया फिटिंग का निशान। अब देखिए यहाँ पे हमारा ये चौकुटा है तो हमें इसको ऐसे गोलाई देनी है। यहाँ पे करीब हमारा एक इंच होना चाहिए, एक इंच हमने ऐसे रखा और ऐसे गोलाई दे दी। कुछ नहीं करना है हमें, इस तरीके से करना है, चौकुटा बना के और गोलाई में ऐसे कटिंग कर लिया। अब उसके बाद देखिए हमें यहाँ पे कम से कम डेढ़ या दो इंच सिलाई के लिए कपड़ा लेना ही लेना है, जिससे हमारा कपड़ा यहाँ पे कम, अगर हमारी जैसे चेस्ट में हम पे गलती हो गई किसी की चेस्ट है हैवी और हमने नाप ले लिया, उसमें भी थोड़ा सा हमें एक इंच का ढीला रखना है। अगर हम ढीला नहीं रखेंगे तो फिर वो टाइट रहेगा, तो हमें हमेशा एक इंच ढीला ही रखना है। जैसे अड़तीस चेस्ट है तो हमें उनतालीस का फिटिंग का निशान लगाना है। ऐसे करके हमें उनतालीस का फिटिंग का निशान लगाना है। अगर हमारी चेस्ट यहाँ पे चालीस इंच तो हमें एक इंच ढीला रखना है, तो हम यहाँ पे आधा इंच बढ़ा के लेंगे, साढ़े दस इंच पे फिटिंग का निशान लगाएंगे। फिर उसके बाद मेन चीज़ है गुंजाइश, तो हमें यहाँ पे गुंजाइश ज़्यादा लेनी है। जैसे हम नए हैं, पहली बार बना रहे हैं ब्लाउज को, तो हमें गुंजाइश यहाँ पे कम से कम दो इंच की लेनी चाहिए। दो इंच से हम कम गुंजाइश नहीं लेंगे। इससे क्या है, हम उसको थोड़ा और ढीला कर सकते हैं। अगर हमारा ब्लाउज टाइट रहेगा और फिर हमने गुंजाइश भी नहीं ली है, उसको हम कैसे ढीला करेंगे? तो हमेशा आप गुंजाइश ज़्यादा लें, दो इंच की गुंजाइश लें, आगे भी और पीछे भी। और देखिए Armhole जैसे आपके बड़े हो रहे हैं तो उनका आप क्या करेंगे, अब तो आपको एक ही काम करना पड़ेगा, यहाँ से थोड़ा इस तरीके से कटिंग करना है। देखिए Armhole है ना, तो Armhole को आप इस तरीके से थोड़ा ऐसे करके तिरछा ऐसे कटिंग करें। अगर आप यहाँ से टाइट करेंगे तो फिर वो चेस्ट में टाइट हो जाएगा। अगर आपसे गलती से Armhole बड़े हो गए, पहली बात तो आप गलती ना करें, पहली बात तो आप वीडियो को अच्छे से देखें कि जब भी आप चालीस चेस्ट का बना रहे हैं, अड़तीस चेस्ट का बना रहे हैं, तो Armhole ज़्यादा ना लें, छः इंच के लें, पौने छः इंच के। अगर आप पे ज़्यादा बड़े हो जाते हैं Armhole, कटिंग में थोड़ा बढ़ा देते हैं, तो फिर आप पौने छः इंच के लें। अगर चेस्ट आपकी तीस बत्तीस है या चौंतीस है तो आपको साढ़े पाँच इंच के Armhole ही कटिंग करनी है, क्योंकि फिर यहाँ पर झोल भी आती है, ज्यादा Armhole लेने से झोल भी आएगी। तो देखिए अगर आपकी गलती से जैसे कमेंट आई है कि Armhole मेरे बड़े हो गए हैं और बाजू चौड़ाई में ज्यादा है, तो उसको भी आप कम कर सकते हैं। बाजू की जो चौड़ाई आपने कटिंग में ज्यादा कर ली है तो उसको हम कम कर सकते हैं, वो भी मैं आपको बताऊंगी कटिंग में। तो यहाँ पे देखिए दो तरीके हैं, अगर आपने Armhole को ज्यादा काट लिया तो थोड़ा आप ऐसे कुन्ने से ऐसे कटिंग कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ से हमारी चेस्ट होती है। अगर हम इसको ऐसे कटिंग करेंगे तो फिर वो टाइट हो जाएगा। जब भी आप कटिंग करें तो गुंजाइश आपको ज्यादा लेनी, कम से कम यहाँ पे दो या ढाई इंच की गुंजाइश लेनी लेनी है, आगे भी और पीछे भी। इस तरीके से हमने एक पार्ट का निशान लगा लिया। अब हम इसी को रख के दूसरा पार्ट काटेंगे।
अब देखिए हमने यहाँ पे दोनों पार्ट काट लिए और इसको बराबर रखेंगे, ऐसा नहीं कि छोटा बड़ा रखें, दोनों पार्टों को हमें चौड़ाई में भी बराबर रखना है। अब जैसे हमारा ये पीछे का हो गया। अब गले की चौड़ाई हम यहाँ पे रखेंगे, जैसे आप नए हैं तो 2 इंच की चौड़ाई रखें, ज़्यादा चौड़ाई नहीं रखनी है आपको, 2 इंच की चौड़ाई। और गले की लंबाई हम यहाँ पे रखेंगे 10 इंच। अब हमने चौकुटा निशान बना लिया। अब हम इसको देखिए ऐसे करके गोलाई में निशान लगा लेंगे। ये हो जाएगा हमारा पीछे का और ये हमारा आगे का है। तो देखिए हम इसको वन टक्स पे बनाएंगे तो हमने दोनों पल्लर लंबाई में एक बराबर लिए। अगर आप इसको 4 टक्स पे बना रहे हैं तो आगे का पल्लर आपको बड़ा लेना है। ये देखिए हमारी लंबाई दोनों की बराबर है। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि छोटे बड़े आपको लंबाई में पल्लर करने हैं। जैसे आगे का पल्लर हमारा 2 इंच बड़ा होना चाहिए और पीछे का छोटा होना चाहिए। पीछे की हमारी जो लंबाई है उसके हिसाब से हमने लिया है। जैसे हमें 15 इंच की लंबाई चाहिए तो हमने यहाँ पे 16 इंच पे कटिंग किया है। अब देखिए आगे का पल्लर हम क्या करेंगे, आधा इंच यहाँ पे झोलना है तो ऐसे करके हमें आधा इंच यहाँ पे सारे ब्लाउजों में जितना भी आप चेस्ट का ब्लाउज बनाएंगे आधा इंच आपको यहीं तलक करना है, यहाँ नीचे नहीं ले जाना, बस यहीं तलक कटिंग करेंगे। उसके बाद जैसे हमने आपको बताया गले की चौड़ाई हमने पीछे की ली है 2 इंच, तो आगे की भी हम 2 इंच की चौड़ाई रखेंगे। गले की लंबाई हमें कम से कम 6 इंच की रखनी है और अगर आप बड़ा बनाना चाहें तो 7 इंच का भी रख सकते हैं, लेकिन चौड़ाई आपको यहाँ पे 2 इंच ही रखनी है। ये हो गया हमारा गला। अब जो हमारा फिटिंग का कपड़ा है, जो हमारा फिटिंग है, जैसे हमारी 40 चेस्ट है तो 10 इंच हमारा फिटिंग का हो गया, तो यहाँ पे हम 5 इंच पे निशान लगा देंगे। देखिए इस तरीके से हमने 5 इंच पे प्लेट का निशान आ गया। अब हम यहाँ से लेंगे और 10 इंच ये हमारा टक्स हो गया, यहाँ तक आना है तो हमें यहाँ पे भी 2 इंच टक्स से 2 इंच नीचे ही डालनी है प्लेट। देखिए 2 इंच यहाँ पे दूरी रखेंगे और यहाँ पे हमें कम से कम 1 इंच की ऐसे करके चौड़ाई डबल करके चौड़ाई लेके अच्छे से गहराई में प्लेट डालनी है जिससे हमारा पप अच्छा आ जाए। तो ये नेट का कपड़ा है तो इसलिए हमें इसको वन टक्स पे बनाना है। तो यहाँ पे देखिए जैसे बाजू में जो दिक्कत आ रही है वो बताऊंगी मैं, बाजू कैसे हमें निकालनी है। तो ये हमारा ये कपड़ा बचा हुआ है, तो देखिए बाजू की जो कपड़े की जो चौड़ाई है वो कम है। तो कई बार मैंने आपको बताया बाजू कैसे निकालनी है, तो उस वीडियो को भी देखें। जैसे बाजू के कपड़े की चौड़ाई कम है तो उसमें से हमें कैसे बाजू निकालनी है।
अब देखिए यहाँ पे हमारे कपड़े की जो चौड़ाई है वो है साढ़े पंद्रह इंच। तो हमें क्या करना है, इसको करना है ऐसे, ये डबल है, पहले से ये डबल है, दोनों बाजू का कपड़ा है, इसको हमें ऐसे करना है। कम से कम हम यहाँ पे चौड़ाई रखेंगे डबल करके दस इंच, दस इंच की चौड़ाई होनी चाहिए। छह इंच के Armhole लिए हमने तो दस इंच की चौड़ाई होनी चाहिए। अब यहाँ पे हमें पाँच इंच का कपड़ा चाहिए लगाने के लिए, क्योंकि ये कपड़ा यहीं तलक है। तो अगर आपके पास कटिंग में से कपड़ा बचा हुआ है तो आप यहाँ पे जोड़ लें, अगर नहीं बचा है तो यहाँ से कटिंग कर लें। तो मैंने यहाँ पे पाँच इंच की चौड़ाई ली है, क्योंकि यहाँ पे हमें जोड़ना है इसको, ऐसे रखा हमने। अब देखिए कपड़ा तो कई तरीके के आते हैं, एक सिंपल कपड़ा आता है जो सीधा सीधा होता है, उसको काटने में ज़्यादा दिक्कत नहीं आती है। और जो छोटे कपड़े होते हैं ना, उनमें से हमें इसी तरीके से निकालनी है बाजू। अब हमें कटिंग कैसे करनी है, देखिए कम से कम हमें यहाँ पे तीन इंच लेना है, जो खुले वाले पार्ट है। तीन इंच लिया हमने, इस तरीके से ऐसे ऊपर की साइड लेके जाना, ऐसे ऐसे। अब आधा इंच हम यहाँ पे भी कटिंग कर लेंगे, इसको जोड़ेंगे। तो देखिए इस तरीके से हमने बाजू निकाली है, इस तरीके से ऐसे करके ये दो पार्ट है, दोनों को ऐसे इस तरीके से रखना है। एक बाजू हमारी इधर आ जाएगी, एक बाजू ये दूसरी साइड। ये अस्तर है, ये जोड़ दिखाई नहीं देगा, पीछे की साइड आएगा ये जोड़। तो देखिए जैसे मैंने आपको बताया Armhole हमारे छह इंच के हैं, तो हमने यहाँ पे दस इंच की चौड़ाई डबल करके ली है, यानी कि बीस इंच का कपड़ा होना चाहिए। उन्नीस इंच का होगा तो भी चलेगा। अब देखिए यहाँ पे बीस इंच है। अगर हमारे Armhole है साढ़े पाँच इंच तो हमें सत्रह या अठारह इंच की चौड़ाई चाहिए। जैसे ये चौड़ाई होती है कपड़े की, तो वो हमें सत्रह या अठारह इंच होना ही चाहिए कपड़ा जब हम कटिंग करेंगे। तो तीन इंच हमें जब कटिंग का जब हम निशान लगाते हैं ना इस तरीके से, जैसे यहाँ पे मैंने ये निशान लगाया तो यहाँ पे तीन इंच लिया था, तो कम से कम हमें तीन इंच लेना ही लेना है जब हमारी बाजू का शेप अच्छा आएगा। तो इस तरीके से आप Armhole और बाजू की कटिंग कीजिए। और देखिए इसको हम जोड़ेंगे ना तो यहाँ पे देखिए सिलाई में चला जाएगा कपड़ा हमारा आधा इंच, और फिर हम इसको जोड़ेंगे तो आराम से ये जुड़ जाएगा। देखिए इस तरीके से, इस तरीके से ये देखिए आराम से आ रहा है। तो Armhole को तो हमें खींचना नहीं है, बस हम बाजू को Armhole के ऊपर रखेंगे और सिलाई लगाएंगे। आप पे फिटिंग करना भी नहीं आता है तो आप प्लीज चैनल में देख लें, मैंने अलग से फिटिंग और बाजू लगाने का वीडियो बताया है। तो सबसे पहले ऐसे हमने फिटिंग की सिलाई लगा ली, उसके बाद बाजू यहाँ पे रख के हमें नापना है कि हमारी बाजू चौड़ाई में अगर ज्यादा है तो हम क्या करेंगे, यहाँ से थोड़ा कटिंग करेंगे। देखिए इस तरीके से हमें हल्का सा कटिंग करना है, जितनी भी चौड़ाई ज्यादा है इस तरीके से करना है कम। अगर हमारी बाजू की चौड़ाई कम है, जैसे हमने कटिंग कर ली है और चौड़ाई कम है, तो हम क्या करेंगे, दो टुकड़े लेंगे। जैसे हमारा एक कटिंग का कपड़ा बचा हुआ है, जैसे इसको हमने अभी यहाँ से कटिंग किया था, यहाँ से कटिंग किया था, तो हमें क्या करना है, इस टुकड़े को।
यहाँ पे जोड़ना है। देखिए इस तरीके से ये दो टुकड़े हैं ना, तो दोनों को अलग-अलग जोड़ेंगे। इस तरीके से जोड़ के हम चौड़ाई बढ़ा लेंगे। यहाँ पे देखिए ऐसे जोड़ना है। ये सीधी आप देख रहे हैं ना, यहाँ पे सीधी पट्टी है, सीधी पट्टी को ऐसे जोड़ना है। उसके बाद हम यहाँ पे भी हल्की सी ऐसे कटिंग कर लेंगे। देखिए चौड़ाई बढ़ाने के भी कई तरीके हैं। इस तरीके से हम इसको जोड़ेंगे और कटिंग कर लेंगे। तो भी देखिए हमारा ये सिंपल तरीके से बाजू की चौड़ाई बढ़ गई। अगर आपने गलती से Armhole ज़्यादा कटिंग कर ली है तो बाजू की चौड़ाई कैसे बढ़ाएं, तो आपको इस तरीके से टुकड़े जोड़नी है, दो टुकड़े जोड़ने हैं दोनों बाजुओं में, एक आगे और एक पीछे, यानी कि दो टुकड़े हमें एक बाजू के लिए चाहिए, दो टुकड़े हमें दूसरी बाजू के लिए चाहिए। तो इस तरीके से हम टुकड़ों को जोड़ के बाजू की चौड़ाई बढ़ा सकते हैं। वैसे तो मैंने आपको बता दिया, जब भी हम Armhole की कटिंग करेंगे तो हमने छह इंच के Armhole काटे हैं तो कपड़े की चौड़ाई हमें बीस इंच की चाहिए। अगर हमने साढ़े पाँच इंच के Armhole काटे हैं तो कपड़े की चौड़ाई हमें सत्रह या अठारह इंच की चाहिए। जैसे हमने छह इंच के Armhole कटिंग कर ली तो हमें कपड़े की चौड़ाई कम से कम उन्नीस या बीस इंच की चाहिए। इसी तरीके से साढ़े पाँच इंच के Armhole काटे हैं तो हमें सत्रह या अठारह इंच की चौड़ाई चाहिए। तो Armhole को आप ज्यादा ना काटें, कम से कम पौने छह, चालीस चेस्ट है, अड़तीस चेस्ट है तो पौने छह, क्योंकि फिर आप नए हैं, जब आप कटिंग करते हैं तो कपड़ा फैलता है, तो इससे ज्यादा आपको कटिंग नहीं करनी है। Armhole अगर आप गलती से भी ज्यादा काटेंगे तो फिर झोल आएगी, यहाँ पे झोल आएगी, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है कि हमारे Armhole ज्यादा ना कट जाएं। तो अगर चेस्ट कम है, बत्तीस चेस्ट है, चौंतीस चेस्ट है, तीस चेस्ट है, तो उसके लिए आपको साढ़े पाँच इंच के Armhole की कटिंग करनी है। साढ़े पाँच इंच आपको लेना है लंबाई में, फिर उसको गोलाई देनी है, फिर कटिंग करनी है। तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है Armhole के बारे में। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और जो सिलाई सीखना चाहते हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इससे क्या आने वाली जो नई वीडियो है उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। और जो कुछ आप सीखना चाहते हैं वो भी आप हमें कमेंट करके लिखें प्लीज, उसी के ऊपर हम वीडियो बनाएंगे, आपको समझाएंगे। आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।